नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel sk agriculture में। किसान भाइयों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं गेहूं की बोवनी मशीन से कितने इंच की दूरी पर करनी चाहिए, पंक्ति से पंक्ति की दूरी कितनी रखे। यहाँ पर मैं आपको अपने तरीके के बारे में बताने वाला हूँ, अपनी मशीन के बारे में बताने वाला हूँ। तो यहाँ पर आपको जो ये वीडियो क्लिप देखने को मिल रही है, मेरे पिछले साल की वीडियो क्लिप है और ये जो गेहूँ आपको देखने को मिल रही है, ये है पूसा अनमोल। पूसा अनमोल के ये खेत आपको पूरा देखने को मिल रहा है। यहाँ पर मैं आपको मेरे उस मशीन का वीडियो क्लिप भी मैं आगे आपको प्ले करके दिखाऊंगा। उससे पहले आप ये खेत देखकर आप पहचान सकते हो कि अगर मैं जिस तरीके से आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ उसी प्रकार से अगर आप गेहूं की बोवनी करोगे तो आपके खेत में गेहूं किस तरीके से दिखेंगे, ये आप ये पूरा का पूरा खेत देखकर यहाँ पर आपको पहचानने में आसानी हो जाएगी। किसान भाइयों, वीडियो में आगे बढ़ेंगे उससे पहले चैनल पर नए आए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाना और इस वीडियो को लाइक करके अधिक से अधिक शेयर ज़रूर कर देना। किसान भाइयों, मेरी मशीन के जो पंक्ति से पंक्ति की दूरी है वो कितनी है, वो मैंने एक सोयाबीन की वीडियो में इंच टेप से नाप कर दिखाई थी। तो मैं आपको यहाँ पर जो है फिर से बता देता हूँ कि मेरी जो मशीन है उसमें जो है पंक्ति से पंक्ति की दूरी मैं हमेशा जो है आठ इंच रखता हूँ और सोयाबीन और मक्का की जो दूरी रखता हूँ वो सोलह इंच पर रखता हूँ। और अगर आप भी गेहूं की जो अगर बोवनी करने जा रहे हो किसान भाइयों, तो आपको यहाँ पर जो है सोलह मतलब आठ इंच की दूरी तो आपको रखनी ही पड़ेगी। इससे ज़्यादा पास में भी आप गेहूं की बोवनी ना करें और आठ से ज़्यादा दूरी दस इंच या बारह इंच भी आप ना रखें। तो किसान भाइयों, यहाँ पर आप ये जो वीडियो क्लिप देख रहे हो ये मेरी सीड ड्रिल है, जो मैंने मेरी ज़मीन क्या है कि पथरीली ज़मीन है तो मैंने अलग से जुगाड़ करके इसको बनाया है। इसके नीचे जो ये ट्रेलर आप देख रहे हो इसमें जो है स्प्रिंगा वगैरह लगी हुई है, क्योंकि पथरीली ज़मीन में फिक्स मशीन जो है वो काम नहीं करती है, वो टूट जाती है। इस प्रकार से मैंने इसको जो है जुगाड़ करके बनाया गया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि ये जितने भी आपको ये नलियाँ वगैरह दिख रही हैं तो इन सब में जो है गेहूँ की बोवनी होती है। जो पीछे की जो इसके जो जो ये इससे लगी हुई नलियाँ और आगे की नलियाँ लगी हुई हैं, तो इन दोनों में ही जो है गेहूं की बोवनी होगी। तो ये जो दूरी बनती है पंक्ति से पंक्ति की, वो बनेगी आठ इंच की। तो पंक्ति से पंक्ति की दूरी आठ इंच की होती है। और यहाँ पर अगर हम बात करें कि प्रति बीघा या एकड़ के हिसाब से गेहूँ कितना डाले, तो यहाँ पर देखिए किसान भाइयों, गेहूं की बोवनी verayti के आधार पर की जाती है। कोई verayti ऐसी होती है जिसकी बोवनी जो है चालीस से पैंतालीस किलो प्रति एकड़ के हिसाब से होती है, किसी की तीस किलो प्रति एकड़ के हिसाब से होती है, किसी की पचास किलो प्रति एकड़ के हिसाब से होती है। तो ये गेहूँ कितना डालना है प्रति एकड़, ये तो verayti के आधार पर होता है। बाकी अगर रही बात पंक्ति से पंक्ति की, तो मैं आपको यहीं पर यही कहना चाहूँगा कि आप जो है पंक्ति से पंक्ति की दूरी आठ इंच ज़रूर रखें। इससे जो है पौधे को हवा भी मिलेगी, ज़्यादा ये दूरी जो है ज़्यादा कम भी नहीं है, ज़्यादा पास भी नहीं है, तो इससे आपको काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा ज़रूर मिलेगा। तो किसान भाइयों, उम्मीद करता हूँ इस वीडियो में जो जानकारी मैंने आपको दी है वो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।